तो हेलो फ्रेंड, प्रणाम, आदाब, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपका फ्रेंड दीपक और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं ये एक और नई केक की डिज़ाइन। तो जल्दी से शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। तो दोस्तों, इस केक को बनाने के लिए मैंने 12 बाई 15 इंच के केक मोल्ड में स्पंज पहले से ही तैयार कर लिया था। अभी मैं उसमें से 8 इंच का एक केक की स्लाइस कट कर ले रहा हूँ, जिससे हम ये केक रेडी करने जा रहे हैं। और ये जो साइड से कटिंग निकल रही है ना दोस्तों, इसको भी हम इस केक में ही यूज़ करेंगे। देखिएगा किस तरह करते हैं।
ये जो आठ इंच का हमने केक का स्पॉन्ज कट किया था दोस्तों, उसको हमने अच्छी तरह से ऊपर से छील दिया है। और जो साइड से बची हुई कटिंग है, इसको भी हम ठीक उसी तरह से छील दे रहे हैं और साइड से अंदर से इसके दो या तीन स्लाइस में इसको कट कर ले रहे हैं। आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप बना रहे हैं स्पॉन्ज को केक के मोल्ड में, तो आपको सिंपली से दो या तीन स्लाइस में उसको कट कर लेना है और केक को फील करना है। और सबसे अभी यहाँ पे हम केक की क्रीम व्हिप्ड कर ले रहे हैं। एक के जी का पैकेट था मेरे पास, मैंने उसको अच्छे से व्हिप्ड कर लिया है और थोड़ी सी क्रीम एक बाउल में निकाल दे रहे हैं, जिसमें हम बना रहे हैं कोकोनट फ्ले, फ्लेवर की ये क्रीम। कोकोनट फ्लेवर की क्रीम के लिए मैंने एक या दो बूंद उसमें कोकोनट एसेंस डाला और थोड़ा सा कोकोनट पाउडर और हल्का सा येलो कलर। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद कस्टमर की डिमांड थी कि इसमें थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी क्रश भी ऐड कीजिएगा, स्ट्रॉबेरी फ्लेवर भी ऐड कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने स्ट्रॉबेरी क्रश भी डाल दिया है क्रीम के अंदर ही। आप चाहो तो इसको अवॉइड कर सकते हैं या आप चाहो तो कोई और फ्लेवर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अभी यहाँ पे हमने जो केक का स्पॉन्ज था उसको दो बराबर स्लाइस में कट किया है और उसी क्रीम को जो हमने बनाया था उससे इसको अच्छे से फील कर दिया है पहली लेयर को। और अब उसके ऊपर हमने जो केक की हमारी कटिंग थी उसको कुछ इस तरह से बिछा लेना है, जिससे कि एक हमारी स्लाइस ही लगे केक की, ये स्पंज की एक लेयर ही लगे। और फिर हम इसके ऊपर भी वही जो कोकोनट क्रीम हमने बनाई है फील कर देंगे। उससे पहले हमने इसमें थोड़ा सा शुगर सिरप ऐड कर दिया है, जिससे हमारा स्पंज बिल्कुल सॉफ्ट रहे। और वो क्रीम भी हमने इसमें ऐड कर दी है। और उसके बाद जो हमारी ये लास्ट स्लाइस रह गई है इसको हम इससे कवर कर दे रहे हैं। साइड से बची हुई क्रीम और स्पंज को हमने थोड़ा सा अंदर की तरफ धकेला और उसी से जिससे हमने केक का स्पंज कट किया था आठ इंच के मोल से, उसको कुछ ऊपर से प्रेस करने के बाद साइड से उसकी कटिंग निकाल ली है। और अब हम करेंगे केक में आइसिंग। आइसिंग करने से पहले हमने हल्का सा शुगर सिरप ऊपर से ऐड कर दिया है। और जो वो कोकोनट क्रीम बची थी ना दोस्तों हमारी हल्की सी, उसको भी हम इसके ऊपर वाली लेयर में फर्स्ट कोट आइसिंग की कर दे रहे हैं उसी से, जिससे कि हमारे जो बची हुई क्रीम है वो भी वेस्ट ना हो। और उस क्रीम को हम किसी और फ्लेवर में और, और केक में भी ऐड नहीं कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि कस्टमर कंप्लेन करेगा। तो जिस फ्लेवर की जो क्रीम थी, जिस फ्लेवर का जो केक है, हमने उस फ्लेवर की क्रीम को उसी केक में यूज़ कर लेना है। हमने उतना ही क्रीम यूज़ करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने एक प्लास्टिक पाइपिंग थी भी मेरे पास, उसी में से एक प्लास्टिक पाइपिंग को कट करने के बाद उसमें नोज़ल डालने के बाद ये क्रीम उसमें फिल कर दी है। और आज मैं आपको एक नई ट्रिक सिखा रहा हूँ केक को आइसिंग करने की।
अगर आप फ्रेशर हैं ये तो ये तो आपके लिए ये ट्रिक बहुत काम की होने वाली है। कुछ इस तरह से हमने फिल कर ली है और हमारी Piping bag में क्रीम ख़त्म होने के बाद हमने इसमें दोबारा से भर ली है और फिर इसको इसी तरह से हमने इसको कवर कर लेना है पूरी क्रीम से। और इसके ऊपर हल्का सा Pallet knife अपने बहुत ही हल्के हाथ से यूज़ में लेना है और साइड से भी इसको इस तरह से कवर कर लेना है। बहुत ही स्मूथली हमने ये काम करना है और साइड से हमने प्लेइंग कार्ड से इसको क्रीम को बिल्कुल शाइनिंग देनी है, फिनिशिंग देनी है और ऊपर से एक्स्ट्रा क्रीम को भी इस तरह से निकाल दी। और ऐसा करीब एक, एक या दो बार आपको करना पड़ेगा क्योंकि साइड से कभी इस साइड से क्रीम एक्स्ट्रा आएगी, कभी नीचे की साइड से एक्स्ट्रा आएगी। तो इस तरह से आप ऊपर नीचे से उसको जब तक आपका बराबर नहीं होता है तब तक आपको कंटिन्यू करना है। तो जैसे कि अभी हमारा केक आइसिंग हो चुका है और अभी हम इसको साइड से जो हमारा केक का बेस है उसको भी कवर कर दे रहे हैं क्रीम से। तो है ना दोस्तों सिंपल। तो आप बोलोगे आप तो डेली बनाते हो तो आपको तो सिंपल ही लगेगा, बट ऐसा नहीं है दोस्तों। कभी तो कोई तो ऐसा दिन होगा जब मैं पहली बार केक बना रहा हूँगा तो मुझे भी काफ़ी टफ लगा होगा, मुश्किल लगा होगा। बट अभ्यास डेली करने से, निरंतर कोई काम करने से आपको उसकी हैबिट हो जाती है, फिर आप सीख जाते हैं, फिर आपको वो आसान लगने लगता है। तो आप भी सीखिएगा, कीजिएगा और जो भी आपके पास टूल्स वगैरह नहीं है उनको लाने की कोशिश कीजिएगा, तो आप धीरे धीरे सीखना शुरू कर देंगे। तो फिर आपको सारी चीज़ें आसान लगने लगेंगी। तो कुछ इस तरह से मैंने जो मेरे पास पिंक कलर का फाउंडेंट था वो बेला रोटी की तरह, और फिर मैं अब ये दूसरा वाला फाउंडेंट बेल रहा हूँ रोटी की तरह। मेरे को रोटियाँ भी बहुत अच्छी बेलनी आती हैं, तो इस तरह से फाउंडेंट भी मैंने बेलना सीख लिया है। और उसके बाद ऐसे ही जैसे मैंने पिंक कलर का फाउंडेंट से हार्ट कट किए थे, वैसे ही वाइट कलर के फाउंडेंट से भी हार्ट हार्ट कट कर ले रहा हूँ। और ये हार्ट का जो भी कटर हैं, जो भी टूल्स हैं, जो भी मोल्ड हैं, ये आपको अगर आप होम बेकर हैं या आपको केक का काम सीखना है या केक सीखने की कोशिश कर रहे हैं तभी तो आप मेरी वीडियो देख रहे हैं। अगर वीडियो देख रहे हैं तो कुछ ना कुछ सीखना चाह रहे हैं, सीखना चाह रहे हैं तो आपके पास टूल्स होने अनिवार्य हैं, क्योंकि जुगाड़ आप किसी एक चीज़ का कर सकते हो, हर चीज़ का जुगाड़ नहीं कर सकते। और अभी जैसे कि ये फ्लावर कटर कटर है, इस फ्लावर से मैं ये जो डिज़ाइन कट कर रहा हूँ, आप केक में लगा हुआ देखोगे तो आपको लगेगा कि यार ये डिज़ाइन कैसे बनाया होगा, कैसे ये फ्लावर कट किया होगा, ये रेडीमेड लेके आए होंगे, आर्टिफिशियली होगा, खाने वाला होगा नहीं होगा, कई चीज़ें आपके दिमाग में चलेंगी। लेकिन अभी आप देख रहे हैं तो आपको ये बहुत सिंपल लग रहा होगा क्योंकि मेरे पास कटर है, है ना। तो उसी तरह से तब मैं आपको बार बार बोलता हूँ क्योंकि आने वाले टाइम में फाउंडेंट केक की डिमांड बहुत ज़्यादा होनी है, तो फिर आपको आपके पास सारे टूल्स होने चाहिए।
अभी मेरे पास ये फ़ोटो केक था ऑर्डर में, जो ऑर्डर का जो ये केक है मेरा, इसमें मेरे को फ़ोटो लगानी थी तो मैंने फ़ोटो की प्रिंट पहले ही निकाल दी है और अब मैं इसके साइड से कर रहा हूँ बॉर्डरिंग। बॉर्डरिंग करने के लिए मैंने सबसे छोटा Star nozzle यूज़ में लिया है। नंबर इसमें लिखा हुआ नहीं होता है दोस्तों, नहीं तो मैं नंबर बता देता। पहले आते थे नौ, तेरह, चौदह, पंद्रह अलग अलग साइज़ के, बट अब प्लेन आने लग गए हैं तो अब मैं इसमें क्या ही नंबर आपको बता पाऊँगा, आप खुद समझ सकते हो। अब वो जो मैंने फ्लावर कट करे थे ना, वो उसको मैं इस तरह से लगा रहा हूँ। ऊपर की साइज़ में मैंने छः या पाँच जितने भी लगे वो लगा दिए, बाकी का एरिया कवर हो गया। और नीचे मैं दो ये लगा दे रहा हूँ। और साइड में मैंने कुछ पत्ते की साइड, पत्ते की सी डिज़ाइन का फ्लावर फाउंटेन कट कर लिया था, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा क्यों मैंने क्यों लगाया वहाँ पे, अभी आप देख ही लेंगे। और उससे पहले मैंने लगा दिया केक का टॉपर। ये मैंने इसलिए लगाया दोस्तों क्योंकि अगर मैं एक ही जगह में सारे जो हार्ट हैं स्टिक में लगे हुए इनको लगा देता तो वो स्पंज को फाड़ते हुए पीछे को क्रीम के साथ ही धकेल के ले आते, मतलब कि हमारा केक ख़राब होना शुरू हो जाता। इससे क्या है कि एक थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग हो गया हमारा वहाँ पे बेस स्ट्रॉन्ग हो गया, जिससे हमारे ये सारे के सारे स्टिक इस पर खड़े रह सकेंगे। और उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, बताना भूल गया था क्योंकि मैं इस केक को एक से दो घंटे तक मैंने डीप फ्रीज़ कर लिया था। आइसिंग करने के बाद डीप फ्रीज़ में रख दिया था, जिससे केक ये अच्छे से जम गया है। और फिर उसके बाद मैंने स्टिक इसके ऊपर लगाए हैं और फ़ोटो भी इसके बाद चिपकाई है। और अब मैं इस केक को सीधे कस्टमर के ओवर हैंड करेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड। कैसी लगी आज की ये केक की रेसिपी आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल वाला बटन को ज़रूर दबाइएगा, जिससे हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। तो जल्द मिलते हैं ऐसी किसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।
तो फ्रेंड, वीडियो पर आखिरी तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जल्दी मिलते हैं, नमस्कार।